OnePlus ने हमको दिखाया है MWC 2023 पे अपना नया OnePlus 11 concept phone जी हाँ यह जो phone आप अब देख रहे हैं यह एक concept है और इसके back पे एक नया cooling chamber बनाया गया है जिसकी विजसे जो phone की performance है वो बहुत जादा improve हो गई है इसके back पे अगर आप देख पा रहे हैं तो यहाँ आपको देखा लिखा हुआ उपर की तरफ कैमरा बंप की तरफ पे अक्टिव काईरो जेन अक्टिव काईरो जेंबर मतलब इसमें active cooling की बहुत जादा इसमें काम किया गिया है इसके लावा आपको इसकी back में दिख रही है अलग-अलग LED lights Halo lightning कहता है इसको wordplus यह अलग-अलग modes में अलग-अलग तरीके से अलग effects देती है and काफी interesting है काफी सारे लोगों को देखके इसे in-person काफी different एक चीज लगी इसके लावा जो इसका back है वो एक clear flow cover के साब से बनाए गई है and जो micro liquid जो है इसके अंदर वो जो flow रहा होता है तो वो आपको definitely easily यहाँ पे दिखता है and oneplus का यह कहना है कि यह जो इसका design है active cryo flux जो जिसको यह पीछे की तरफ लिखा हुआ है जो high end luxury watches होती है कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं उससे inspired है and एक और अगर आपको में interesting बात बताओ इस phone के बारे में वो यह है कि अभी इसका launch कब होना है कैसा होना है कितना difference होगा oneplus 11 से इसके ओपर कोई बात नहीं है यह सिर्फ एक concept है as of now and इंडिया में कब आएगा क्या pricing होगी इसके बारे में जैसा ही बता चलेगा हम आपको definitely update करेंगे पार difference कैस में I think processor बिल्कुल same रहने वाला है RAM same रहने वाली है everything else is going to be the same जो difference है वो यह है कि इसके अंदर आपको एक multi layer structure मिलता है liquid cooling का इसके लावा आपको एक micro pump मिलता है जिसकी मुझा से जो gaming PC's के अंदर cooling होती है वो आपको एक छोटे जे फोन के अंदर मिल जाती है and जो body of course वो unibody है unibody glass की बनी हो इसकी body है so काफी interesting है LEDs है lights है हमने यह सारी ची आपके लिए हम यहां से लेकर आने वाले है झाहında आने तक का छु आने